Hello students, my name is Geetanjali Andheriya, welcome to Step Up Academy और आप पढ़ रहे हैं super quick revision. Super quick revision की Hindi की श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। आज जो हम Super Quick Revision पढ़ेंगे वो भी Hindi में, तो आप पढ़ेंगे पाठ चौदह। पाठ चौदह एक कहानी यह भी मन्नू भंडारी जी के द्वारा लिखी। इन्होंने अपने जीवन यात्रा, अपने जीवन के बारे में यहाँ पर बताया है। आत्मकथ्य अपना इन्होंने यहाँ पर लिखा है, स्वयं के बारे में लिखा है, स्वयं का वर्णन किया है, अपने बचपन का वर्णन किया है, पारिवारिक वर्णन यहाँ पर किया गया है, परिवार से इनके कैसे संबंध थे, समाज के मध्य में क्या संबंध थे, पड़ोसियों से कैसे संबंध थे, क्या वातावरण था उस समय, ये कितने भाई बहन थे, इनका अपने पिता के प्रति कैसे रिश्ते थे, पिता से कैसा इनका टकराव था या नहीं था, ये सारी बातें कि मन्नू जी ने कैसे क्या, क्या किस तरह की ये बालिका लड़की हुआ करती थी अपने समय में और कैसा माहौल था इनके परिवार का, ये पूरा वर्णन किया है। इन्होंने अपनी कद काठी बताई है, इन्होंने अपना रंग बताया है, पूरा वर्णन है और बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छा पाठ है, इसलिए उन्होंने उसको नाम दिया है एक कहानी यह भी। नारेबाजी लगाने वाली, आंदोलनों में शरीक होने वाली, जिन्होंने देश के प्रति जिनका प्रेम था, ये सारी बातें यहाँ पर उन्होंने अपने पाठ में बताई हुई हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं और आप जैसे, क्योंकि आपने कहानी पूरी पढ़ी हुई है, वन शॉट में आपने पूरी कहानी पढ़ी हुई है और मैंने अभी अभी बातों बातों में इतनी बातें आपको बता भी दी। अब कुछ ही प्रश्नों के माध्यम से और आपको कवर हो जाएगा पूरा पाठ। मैं वही बिल्कुल नहीं कहूँगी कि इससे आप पूरा पाठ सुनिए, पाठ को तो पूरा सुनना है आपको वन शॉट में। आप मेरा वन शॉट देखिएगा, उसमें पूरा पाठ आपको समझ में आएगा। कोई एक भी शब्द मैंने वहां से हटाया नहीं है क्योंकि पाठ आप तक पहुंचना चाहिए। पाठ हमें याद होता है तो फिर उसके बाद प्रश्न या, याद हो जाते हैं। सुपर क्विक में तो फटाफट करना है पाठ कवर, तो यहाँ तो वो बात नहीं होगी, वो वाली बात जो आपको मिलेगी वो वन शॉट में मिलेगी। तो यहाँ पर हम प्रश्न से शुरू करते हैं। वह कौन सी घटना थी जिसके बारे में सुनने पर लेखिका को ना अपनी आंखों पर विश्वास हो पाया और ना अपने कानों पर? हुआ क्या था यहाँ सुन लीजिए, फिर हम चलते हैं उत्तर की तरफ। कॉलेज में मन्नू जी की बड़ी चलती थी। एक बार कॉलेज से फोन आया और उनके पिताजी को बोला गया कि आपको तो आकर मिलना और आपकी लड़की ये करती हो। पिताजी बड़े गुस्से में गए कि ये लड़की तो अब नाक कटवाएगी मेरी। लेकिन वहां जाकर जो प्रिंसिपल ने कहा, कहा प्रिंसिपल ने गुस्से में कि आपकी लड़की चाहे तो बाकी लड़कियां क्लास में बैठ के पढ़ती हैं और आपकी लड़की यदि नहीं चाहे तो बाकी लड़कियां भी नहीं पढ़ती हैं। पिताजी बड़े प्रसन्न हुए, अब अरे मैडम जी आजकल तो यही बोलबाला है, आज चाहती ही दुनिया यही है कि आवाज़ जहाँ उठाई जाए वहाँ सारे लोग साथ में हो जाएं, और मेरी लड़की तो वही कर रही है, क्या गलत कर रही है। और जब वो घर आए तो वो प्रसन्न थे। यही प्रसन्नता देखकर ही तो मन्नू को आश्चर्य हुआ था। देखिएगा, लेखिका पर अनुशासनात्मक कार्यवाही के लिए जब उनके पिताजी को जाना पड़ा, कॉलेज बुलाया गया, तो वो बड़े ही क्रोधित होकर कॉलेज पहुंचे। वहां पहुंचकर उन्होंने देख के कॉलेज के हर छात्र के मुंह पर उन्होंने यह देखा कि कॉलेज के हर छात्र के मुंह पर लेखिका का नाम है। पिताजी यही चाहते थे कि लेखिका का नाम हो। यह देखकर यह वे कहाँ वहाँ कह आए कि मेरी लड़की जो कर रही है वो एकदम सही है, वही देश की पुकार है। घर आने पर उन्होंने प्रसन्नतापूर्वक सबको यह बात बताई। उनके इस व्यवहार को देखकर लेखिका आश्चर्यचकित हुई। तो वही है जो मैंने आपको बताया। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। इस आत्मकथ्य में लेखिका के पिता ने रसोई को भटियार खाना कहकर क्यों संबोधित किया है? लेखिका सबसे छोटी थी और इनके पिताजी नहीं चाहते थे कि मेरी बेटी पढ़ लिखने के बाद, क्योंकि वहाँ बहुत कम बहुत कम पढ़ाई करके फिर किचन की सारी मतलब जो गृहस्थ जीवन की होती है कि किचन में जाइए, सफाई, खाना बनाइए, साफ सफाई कीजिए, जो लड़की को एक ट्रेंड सुगृहिणी बनाया जाता है। तो उनके पिताजी कहते थे कि मुझे उस भटियार खाने में, भटियार खाना अर्थात किचन जहाँ जलती हैं भट्टियाँ, और भट्टियों में वो कहते हैं छोंक दिए जाते हैं स्त्रियों के सपने। तो कह रहे हैं मुझे नहीं, मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटी वहाँ जाकर भोजन बनाए और अपने सारी ख्वाहिशों को, अपने सारे अरमानों को जो उसने सीखा वो उसमें झोंक दे। तो भटियार खाना उन्होंने कहा है किचन के लिए। भटियार खाना उस स्थान को कहते हैं जहाँ भट्टी जलाई जाती है, करेक्ट। लेखिका के पिता का मानना था कि रसोई में भट्टी जलती रहती है, वहां रहने से व्यक्ति की प्रतिभा और क्षमता नष्ट हो जाती है और वे नहीं चाहते थे कि मन्नू की प्रतिभा रसोई की भट्टी में जलकर नष्ट हो जाए। तो भटियार खाना उन्होंने रसोई के लिए कहा है। अगला प्रश्न है, लेखिका का अपने पिता से जो वैचारिक मतभेद था उसे अपने शब्दों में लिखिए। देखिए, लेखिका की ज्यादा अपने पिताजी से बनती नहीं थी, क्योंकि उनके पिताजी चाहते थे कि लेखिका घर में आए, जो देश के बारे में बातें हो रही हैं, जो लोग आकर बैठे हैं, देश में क्या चल रहा है वो भी जाने, लेकिन बाहर जाकर लड़कों के साथ ना घूमे फिरे, ना ना वो आंदोलन करे। लड़कों के साथ घूमा फिरना घूमना फिरना इन द सेंस था आंदोलन करना, तो ना वो आंदोलन करे। ये दोनों बातें एक साथ मन्नू को तो समझ में नहीं आती थी, इसीलिए मतभेद रहता था पिता के विचारों से। यहाँ देखिए उत्तर, मन्नू भंडारी का बचपन से ही अपने पिता से वैचारिक मतभेद रहा है। पिता मन्नू की बड़ी बहन सुशीला को ज़्यादा पसंद करते थे, ज़्यादा महत्व देते थे, क्योंकि वह गोरी थी, जबकि मन्नू दुबली पतली थी और उनके पिताजी गोरेपन पर अधिक महत्व देते थे। पिताजी बात बात पर मन्नू की सुशीला से तुलना किया करते थे, जिससे उसके मन में पिताजी के प्रति विद्रोह की भावना जागी। इसके अतिरिक्त पिताजी चाहते थे कि मन्नू देश और समाज के प्रति जागरूक बने रहे, लेकिन घर पर ही रहे।
लेखिका अपनी भावनाओं को मुखर करना चाहती थी, बाहर निकालना चाहती थी। पिताजी से यह टकराहट का सिलसिला तब तक चला जब तक उन्होंने अपनी मर्जी का विवाह नहीं किया था। अपनी मर्जी से विवाह तक उनका ये चला था, क्योंकि उन्होंने अपनी मर्जी से अपने पसंद के लड़के से विवाह किया था, तब तक पिता से टकराव उनका चलता रहा था। तो ये टकराव बचपन से ही था, क्योंकि बड़ी बहन सुशीला जो कि देखने में सुंदर थी और मन्नू जो थी वो मरियल सी, मतलब दुबली पतली काली थी, और पिताजी दोनों बहनों में भेदभाव करते थे, ये दोनों बहनों की तुलना करते थे, जिससे मन्नू को गुस्सा आती थी। पिता के प्रति उनका जो व्यवहार था वो वही विद्रोह में आ गया था और पिताजी चाहते थे कि देश और समाज के प्रति मन्नू जागरूक रहे, किंतु घर पर रहकर ही, जबकि मन्नू समाज के बीच में जाना चाहती थी। तो ये टकराव उनका बना रहा और ये तब तक बना रहा जब तक कि मन्नू ने अपने पसंद का विवाह नहीं किया था। इस आत्मकथ्य के आधार पर स्वाधीनता आंदोलन के परिदृश्य का चित्रण करते हुए उसे मन्नू जी की भूमिका को रेखांकित कीजिए। मन्नू भंडारी ने स्वाधीनता आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। वे जब कॉलेज में थी तब स्वाधीनता आंदोलन जोरों पर था। देश का बच्चा बच्चा इस आंदोलन में अपने तरीके से अपनी भागीदारी देता था। ऐसे में मन्नू भंडारी भला कैसे चुप बैठने वाली थी। उनकी रगों में आज़ादी का जुनून बन लावा, आज़ादी का जुनून लावा बनकर दौड़ रहा था। अपने पिताजी की इच्छा के विरुद्ध उन्होंने बढ़ चढ़कर प्रभात फेरियां, जो सुबह सुबह जुलूस निकलते थे, जुलूस, हड़ताल आदि में हिस्सा लिया। सड़कों पर जमकर नारेबाजी भी लगाई, भाषणबाजी करते हुए आज़ादी के आंदोलन में अपनी सक्रिय भूमिका निभाई। तो जिस समय ये कॉलेज में थी उस समय आंदोलन जोरों पर था, बच्चे बच्चे के मन में आज़ादी के प्रति उत्साह था, आंदोलन में अपने अपने रूप से लोग भागीदारी देते थे। मन्नू ने भी बढ़ चढ़कर पिता के खिलाफ जाकर प्रभात फेरियां भी की, हड़तालें भी की, आंदोलन भी किए, भाषण भी किए, नारेबाजी भी लगाई। ये थी उनकी भूमिका देश के आंदोलनों में। मन्नू भंडारी की ऐसी कौन सी खुशी थी जो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की खुशी में समा कर रह गई? हुआ क्या था एक बार कि जब मन्नू की बातों में लड़कियां आ जाती थी, मन्नू ने कह दिया पढ़ना है तो लड़कियां पढ़ेंगी, और मन्नू ने यदि नारे लगाना शुरू किए तो लड़कियां बाहर आ गई। तो ये कॉलेज की संस्था ने या कॉलेज वालों ने, पूरे प्रशासन ने ये नियम निकाला, ऐसा नियम बनाया कि थर्ड ईयर की क्लासेस ओपन नहीं होंगी इस साल, क्योंकि वहां मन्नू है। किंतु उसके बाद भी मन्नू ने और उसके सभी साथियों ने मिलकर ऐसी हड़तालें की, इतना नारेबाजी की कि अंत में कॉलेज वालों को थर्ड ईयर की क्लासेस स्टार्ट करनी पड़ी। और इस बात से मन्नू बहुत खुश थी। लेकिन उसी के बाद दिन था 15 अगस्त 1947 का, आज़ादी का दिन, तो वो खुशी आज़ादी की खुशी में समा गई। देखिए उत्तर, मन्नू भंडारी उनके सहपाठियों की अंग्रेजी अंग्रेज विरोधी गतिविधियों को देखकर कॉलेज प्रशासन ने यह निर्णय लिया कि अंतिम वर्ष की कक्षाएं बंद कर दी जाएंगी। कॉलेज के बाहर रहकर मन्नू भंडारी और उसके सहयोगियों ने इतना बवंडर मचाया कि अंततः कॉलेज प्रशासन को हारकर थर्ड ईयर की क्लासेस ओपन करनी पड़ी, खोलनी पड़ी।
अंतिम अंतिम वर्ष की कक्षाएं खोल दी गई। मन्नू भंडारी की खुशी जो थी वो बहुत अधिक थी, लेकिन उतनी नहीं थी। उनकी खुशी किसमें जाकर समाहित हो गई? 15 अगस्त 1947 को जब देश स्वतंत्र हो गया, तो दोनों खुशी एक खुशी में जाकर मिल गई। अगला प्रश्न है, मन्नू भंडारी ने अपनी माँ को व्यक्तित्व विहीन क्यों कहा? जी हाँ, उन्होंने एक और बात कही, पिता से तो टकराव थे ही, माता को उन्होंने व्यक्तित्व विहीन कहा था क्योंकि माँ का केवल एक ही काम रहता था, अपने जो संतानें थी उनके उनकी देखरेख करना और पिता जो कुछ कहें उनके आदेशों का पालन करना। केवल उनकी माँ का जीवन यहीं तक सिमट कर रह गया था, इसीलिए उनका कोई व्यक्तित्व नहीं था, ऐसा मन्नू ने कहा है। मन्नू भंडारी की माँ त्याग और धैर्य की पराकाष्ठा थी, अर्थात उनमें त्याग और धैर्यता भरी हुई थी। पिताजी ऊपर वाली मंजिल में रहते थे, दिन भर वहीं व्यस्त रहते थे, तो माताजी उनकी आदेशों का पालन करती थी, मतलब उनके अंदर इतना पेशेंस था। तो धैर्य और त्याग की पराकाष्ठा थी। अपने पति की बात बेबात पर होने वाले क्रोध को वो चुप रहकर सहन करती थी। कभी भी बदले में उन्होंने अपने पति का विरोध नहीं किया। वे अत्यंत सहनशील स्त्री थी, पर वे लेखिका के लिए कभी आदर्श नहीं बन पाई। मन्नू के लिए वो कभी आदर्श आइडियल नहीं रह पाई, क्योंकि लेखिका स्त्री के अधिकारों के प्रति सजग थी। उस उनके अनुसार माँ का त्याग उनकी मजबूरी से उपजा हुआ था। लेखिका खुले विचारों की थी, वो कहती थी स्त्री को चुप नहीं रहना चाहिए, अपने अधिकारों के लिए लड़ना चाहिए, जबकि उनकी माँ उनके पिता के बिना मतलब के क्रोध को भी सहन कर जाती थी। वो कह रही है कि यदि माँ त्याग की मूर्ति थी तो त्याग उनका मजबूरी में उत्पन्न हुआ था, ऐसा कोई व्यवहार नहीं था, लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं था, पर उनका त्याग उनकी मजबूरी थी। इसीलिए उन्होंने अपनी माँ का कहा है कि वो कोई व्यक्तित्व नहीं था उनका पिता के सामने, कोई व्यक्तित्व नहीं था परिवार के सामने, इसलिए वो व्यक्तित्व विहीन महिला थी, क्योंकि उन्होंने केवल सुना है और केवल वो झुकी है, जो लेखिका को पसंद नहीं था। अगला, मन्नू भंडारी के पिता की कौन सी विशेषताएं अनुकरणीय थी? ऐसी कौन सी विशेषता उनके पिताजी के अंदर थी तो वाकई अपनाने योग्य थी? मन्नू भंडारी के पिता की निम्न विशेषताएं हैं। वे अत्यंत ही कोमल, भावुक और संवेदनशील व्यक्ति थे। वे स्त्री शिक्षा के पक्षधर थे, इसलिए उन्होंने लेखिका को उच्च शिक्षा दिलवाई। वे अपने बच्चों में देश प्रेम की भावना जागृत करना चाहते थे। मन्नू भंडारी के मन में देश प्रेम की अलख भी उन्होंने जगाई थी। वे विशिष्ट बनकर जीना चाहते थे। ये बहुत वो बातें थी जो वाकई उनके आ, उनके अंदर थी और उनको अपनाने का, उनका अनुकरण करने का भी निर्णय लिया था मन्नू ने। तो अत्यंत कोमल, भावुक, संवेदनशील थे, देश के प्रति प्रेम रखते थे, स्त्री शिक्षा के समर्थक थे और वो एक विशिष्ट जीवन जीना चाहते थे।
मन्नू भंडारी के पिता की आर्थिक स्थिति का उन पर क्या प्रभाव पड़ा था? तो जब आर्थिक स्थिति उनकी बिगड़ने लगी तो वो चिड़चिड़े स्वभाव के हो गए थे। अब यहाँ उत्तर देखिए। इंदौर में रहते हुए मन्नू भंडारी के पिता की आर्थिक स्थिति अचानक ही बिगड़ गई। इस कारण से वे वहां से अजमेर आ गए। अपनी इस स्थिति का भा, का भागीदार वे अपने बच्चों को नहीं बनाना चाहते थे, इसलिए वे अत्यंत क्रोधी भी हो गए थे। उनके सारे अवगुण जो गुण थे वो अवगुणों में परिवर्तित हो हो रहे थे। अपनों के हाथों हुए विश्वासघात से अब उन उनमें इतना क्रोध, अहंकार और शक्कीपन था कि वह अपने परिवार के सदस्यों पर भी उनका विश्वास उठ गया था। होता है ऐसा कि जई कई बार जब व्यक्ति को विश्वासघात मिलता है उसके बाद व्यक्ति किसी पर विश्वास नहीं कर पाता और चिड़चिड़ा स्वभाव का हो जाता है। तो इंदौर में अचानक आर्थिक स्थिति बिगड़ी, वो अजमेर आ गए। आर्थिक स्थिति बिगड़ने से बच्चे इसको न झेले, जिससे वो क्रोधी हो गए और लोगों से उन्हें विश्वासघात मिला, इसलिए वो अपनों पर भी विश्वास नहीं कर पा रहे थे। अगला है, लेखिका मन्नू भंडारी का अपने पिता से वैचारिक टकराहट का सिलसिला कब से और क्यों चला? लेखिका के पिताजी चाहते थे कि लेखिका समाज और देश के प्रति जागरूक रहे, लेकिन वो घर की सीमा में रहकर ही, पर इस तरह किसी सीमा में बंध कर काम करना लेखिका के लिए संभव नहीं था। पिताजी को लेखिका का लड़कों के साथ जुलूस निकालना, प्रदर्शन करना, हड़तालें करना पसंद नहीं था। लेखिका ने अपने पिताजी की इच्छा के विरुद्ध जाकर वह सब कुछ किया जो उन्हें पसंद नहीं था। फलस्वरूप उन दोनों, मतलब पूरे जोश और उमंग के साथ देश की आज़ादी में कार्य भी किया। फलस्वरूप उन दोनों में वैचारिक टकराहट का जो सिलसिला बढ़ता गया वह राजेंद्र यादव से उनके विवाह के बाद तक चलता रहा। उनके पिताजी कहते थे देश के प्रति जागरूक रहो घर की सीमा में, लेकिन मन्नू कहती थी यदि कार्य करना है तो सीमा में बंद कर नहीं करना है। और पिताजी को पसंद नहीं था कि लड़कों के साथ निक, निकलकर जुलूस निकालो और हड़तालें करो, लेकिन उस पिता के विचारों के विरुद्ध जाकर देश की सेवा और देश की स्वतंत्रता के लिए उन्होंने जुलूस भी निकाले, नारेबाजी भी की और हड़तालें भी की। और ये वैचारिक टकराव का सिलसिला चलता रहा जब और ये तब तक बढ़ता ही चला गया जब तक जब तक उन्होंने राजेंद्र यादव से विवाह तक, विवाह के बाद तक अपनी पसंद का जब उन्होंने विवाह किया उसके बाद तक ये सिलसिला चलता रहा। अगला प्रश्न है जो कि दो प्रकार से आ सकता है। लेखिका मन्नू भंडारी जी को पिताजी के साथ संघर्ष क्यों करना पड़ा? उनके संघर्ष की बात एक कहानी यह भी पाठ के आधार पर लिखिए, अथवा एक कहानी यह भी पाठ के आधार पर मन्नू भंडारी के कॉलेज से शिकायती पत्र आने पर उनके पिता उनसे नाराज क्यों हुए थे? मन्नू भंडारी के कॉलेज से शिकायती पत्र आने पर उनके पिता उनसे नाराज इसलिए नहीं थे क्योंकि पिता चाहते थे कि बेटी देश और समाज की जागरूक नागरिक बने, समाज में उसकी प्रतिष्ठा हो, लोग उसे पहचाने। वहां आकर उन्होंने वहीं देखा कॉलेज में जाकर कि मन्नू का बच्चे मन्नू का गुणगान कर रहे हैं, उनके द्वारा किया गया प्रत्येक कार्य देश की आज़ादी के लिए था।
उनके इस प्रकार के कार्यों पर पिताजी को गर्व था, क्योंकि वो चाहते थे कि वो एक प्रतिष्ठित जीवन जिए, लोग उसे पहचाने। जब उन्होंने देखा कॉलेज के हर बच्चे की जबान पर केवल मन्नू का नाम है, जो देश की पुकार है, वह देश के लिए है, तो ये उनके लिए गर्व की बात थी। अगला है, लेखिका मन्नू भंडारी की कहानियों के अधिकांश पात्र कहाँ के थे? तो अधिकांश पात्र उनके आस पड़ोस के ही थे। इससे किस तथ्य का बोध होता है कि उन्हें अपने आस पड़ोस के लोगों के प्रति कहानियों के अधिकांश पात्र उनके गली गली मोहल्ले आस पड़ोस के थे, वे बचपन में जहाँ रहती थी। इससे यह ज्ञात होता है कि उन दिनों आस पड़ोस का जो माहौल था वो बहुत अच्छा था, पड़ोसियों का बहुत अधिक महत्व था, लोग मिलजुल कर एक परिवार के समान रहते थे। अगला प्रश्न, एक कहानी यह भी आत्मकथा किसने और क्यों लिखी? तो ये कहानी यह भी आत्मकथा आत्मकथा जो है वो मन्नू भंडारी ने लिखी थी। इस आत्मकथा में उन्होंने अपने किशोर जीवन से जुड़े महत्वपूर्ण अंशों के साथ साथ अपने पिताजी, कॉलेज की प्राध्यापिका शीला अग्रवाल से जुड़े अंश दिए हैं, जिससे उनका व्यक्तित्व उभर कर आता है। उनका प्रभाव उनके लेखकीय जीवन पर भी पड़ा। इनका प्रभाव, जो ये शीला अग्रवाल उनकी प्राध्यापिका और साथ ही पिताजी के जो अंश इन्होंने कुछ कुछ घटनाएं जो यहाँ पर पाठ में दी हैं, वो इसलिए भी दी हैं क्योंकि जीवन पर इनका प्रभाव पड़ा है। इस आत्मकथा के माध्यम से वे उनके लेखकीय जीवन पर अप्रत्यक्ष योगदान को बताना चाहती हैं। <coughs> इसके द्वारा वो अपने जीवन के बारे में बताना चाहती हैं कि देश के प्रति कैसे वो समर्पित थी और कैसे उन्होंने अपना लेखकीय जीवन प्रारंभ किया था। तो ये आत्मकथ्य जो लिखा है वो मन्नू भंडारी ने लिखा है और जो जीवन के अंश दिए हैं उनका क्या प्रभाव उनके जीवन पर पड़ा और क्या उनके जीवन का सफर रहा, ये बताना इनका उद्देश्य था। और यहाँ पर देखिए आपने इन प्रश्नों के माध्यम से पूरा पाठ कवर कर लिया, पूरा पाठ हो गया कवर। बाकी ये सारी घटनाएं थी जो मुख्य तौर पर आई हैं सामने, और पाठ इतना पढ़ लेने से पाठ एक बार कवर हो गया। पूरा पाठ पढ़ने के लिए वन शॉट आपको देखना पड़ेगा। Super Quick Revision हमारा ऐसे ही जारी रहेगा, कोई कुछ भी आपको मिस नहीं करना है, क्योंकि यदि पेपर की तैयारी करनी है तो स्टेप अप के साथ जितने भी स्टेप लिए जा रहे हैं आपकी पढ़ाई के लिए, वो सारे स्टेप आपको फॉलो करना है। इसके लिए चैनल से जुड़े रहना है, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जो कि अब आपको याद हो चुका है उसको करना नहीं भूलना है। Thank you.